हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले ipl 2021 के फोर्थ मैच के बारे में, जो कि होने वाला है पंजाब किंग्स और राजस्थान रॉयल्स इन दोनों टीम्स के बीच में। दोस्तों ये मैच कल शाम को 7:30 पीएम को स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है वानखेड़े स्टेडियम मुंबई। तो दोस्तों दोनों टीम्स का ये फर्स्ट मैच होगा, तो बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए वीडियो होने वाला है। देखो आपको वीडियो में मिलेगा क्या, सबसे पहले आपको गिव अवे मिलेगा, आपको सिंपल क्वेश्चन का आंसर करना है और आपके अकाउंट में मैं सीधा कैश ट्रांसफर कर दूंगा अगर आपका आंसर करेक्ट निकलता है, ठीक है। उसके बाद पिच रिपोर्ट मिलेगा आपको, head to head stats, venue stats बहुत इंपॉर्टेंट है वो आपको मिलेंगे, प्लस दोनों टीम्स की प्लेइंग 11, हर प्लेयर का रिसेंट फॉर्म, उसके बाद प्लेयर बैटल्स, बहुत इंटरेस्टिंग प्लेयर बैटल्स लेके आए हैं उसके बारे में बात करेंगे। उसके बाद मैं आपको जीएल के पिक्स देने वाला हूँ और स्मॉल लीग के लिए टीम देने वाला हूँ। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग आपके लिए वीडियो होने रहा, होने वाला है, तो वीडियो पे बने रहना। उससे पहले दोस्तों आपको करना क्या है, ज्वाइन होना है आपको हमारे Telegram Channel से। यार आप Telegram Channel से जुड़ोगे नहीं तो फाइनल अपडेट्स आपको कैसे मिलने वाले हैं ना, तो फाइनल अपडेट्स आपको Telegram Channel पे मिलते हैं। Telegram Channel से जुड़ जाना, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी। जैसे ही आप लोग लिंक पे क्लिक करोगे सीधा आप लोग Telegram Channel पे आ जाओगे, तो ज्वाइन जरूर हो जाना। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं पिच रिपोर्ट के बारे में। तो ट्रेडिशनली वानखेड़े की पिच बैटिंग के लिए बहुत अच्छी होती है, पेसर्स को यहाँ पे बाउंस मिलता है, न्यू बॉल के साथ थोड़ा लेटरल मूवमेंट मिलता है, बट उसके बाद बैटिंग यहाँ पे बहुत सॉलिड होती है। यहाँ पे डिफेंड करना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि इजीली यहाँ पे चेस हो जाता है। यही कुछ हमें फर्स्ट मैच सेकंड मैच में भी देखने को मिला था। वो मैच था सी एस के वर्सेस डी सी का मैच, वहाँ पे भी ऐसा ही कुछ होता हुआ हमें दिखा था, ठीक है। यहाँ पे जो 2019 में हुए थे 7 मैचेस, उसके स्टैट्स आपके सामने। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर था 176 का रहा था, देख सकते हो। सेकंड इनिंग 166 का रहा था, तो यहाँ पे रन बहुत बनते हैं। तब बैटिंग फर्स्ट ने 3 मैचेस और बैटिंग सेकंड ने 4 मैचेस विन किए थे, तो यहाँ पे मैक्सिमम मैचेस बैटिंग सेकंड ही विन करती है। पेसर्स को 62 विकेट्स थी, स्पिनर्स को 16 विकेट्स थी 2019 में। और यही कुछ हमें फर्स्ट मैच में भी देख, सेकंड मैच में देखने को मिला था, जहाँ पे सीएसके ने 188 बना दिए थे फर्स्ट इनिंग में, तो अच्छा टारगेट बना दिया था। पेसर्स को 5 विकेट्स थी, स्पिनर को सिर्फ 1 विकेट थी और डीसी ने बहुत इजीली चेस कर लिया था, 190 बना दिए थे 3 विकेट के नुकसान पे। फास्टर्स को 3 विकेट, स्पिनर को 0 विकेट। तो बहुत ही बढ़िया बैटिंग विकेट होती है, न्यू बॉल के साथ थोड़ा स्विंग मिलेगा, बाकी फिर यहाँ पे बल्लेबाजी आपको बहुत अच्छी देखने को मिलने वाली है। और दोनों टीम्स की बैटिंग बहुत स्ट्रांग है, तो एक हाई स्कोरिंग मैच आपको देखने को मिल सकता है। दोस्तों बात करते हैं राजस्थान रॉयल्स की, तो कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग 11 रहेगी। टीम में चेंजेस जरूर होने चाहिए, मुझे लगता है कि एक आध दो चेंजेस ऊपर नीचे हो सकते हैं, क्योंकि इनके टॉप 3 तो सॉर्टेड है। इयन मॉर्गन ने बोला था ipl स्टार्ट होने से पहले कि राजस्थान रॉयल्स के लिए बेन स्टोक्स और जॉस बटलर ओपन करने वाले हैं, जो पिछले साल यही कुछ हुआ था, तो ये दोनों तो ओपन करेंगे। वन डाउन संजू सैमसन जो इस टीम के न्यू कैप्टन हैं। उसके बाद बैटिंग ऑर्डर क्या रहेगी, किसको टीम खिलाएगी, ये कहना मुश्किल है। राहुल तेवतिया, शिवम दुबे तो खेलेंगे 100%, बट क्या रियान पराग को नंबर 4 पे टीम खिलाएगी, ये कहना मुश्किल रहेगा। अभी के लिए मैंने यही प्रोबेबल प्लेइंग 11 बनाई है, हो सकता है कि आपको फाइनल चेंज होती हुई दिख जाए।
बेंच पे मुस्तफिजुर रहमान है और आपको मुस्तफिजुर रहमान, एंड्रू टाई दोनों में से कोई एक खेलता हुआ दिखेगा तो एंड्रू टाई के ज़्यादा चांसेस रहेंगे, बाकी मुझे नहीं लगता नीचे से कोई भी आपको खेलता हुआ दिखने वाला है। जोफ्रा आर्चर स्टार्टिंग के चार मैचेस के लिए अभी अवेलेबल नहीं है, हो सकता है पूरे सीजन में आपको अवेलेबिलिटी मिले ना, बट अभी तो चार मैचेस के लिए अवेलेबल नहीं है। रिसेंट फॉर्म की बात कर लेते हैं। बेन स्टोक्स की बात करें तो इंडिया के सामने इन्होंने पाँच टी ट्वेंटी मैचेस खेले थे, जिसमें 46 इनका हाईएस्ट स्कोर रहा था और तीन विकेट्स पूरे निकाले थे, तो इनका फॉर्म बहुत ब्रिलियंट रहा है। वनडे सीरीज में भी इन्होंने हंड्रेड लगाया था, बहुत तगड़े फॉर्म में, हंड्रेड नहीं माफ करना नाइन्टी नाइन पे आउट हुए थे, तो एक्सेलेंट फॉर्म में चल रहे हैं। सेम विद जॉस बटलर, India के सामने दो फिफ्टी प्लस का स्कोर बनाए थे, 83 की पारी थी, 52 की पारी थी, तो इनका फॉर्म भी बहुत अच्छा और इनको वानखेड़े बहुत पसंद भी आता है। संजू सैमसन की बात करें तो सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में पाँच मैचेस में 128 बनाए थे, बहुत अच्छा फॉर्म में नहीं थे, ठीक है। विजय हजारे ट्रॉफी में भी बहुत अच्छा फॉर्म नहीं था, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में बहुत अच्छा फॉर्म नहीं था, तो थोड़ा सा देख के चलना है, बट वानखेड़े स्टेडियम में रन बना सकते हैं। रियान पराग का बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहा था सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में, पाँच मैचेस में 261 बनाए थे 87 के एवरेज से, तो बढ़िया बल्लेबाजी करी थी। राहुल टेवाटिया ने छः मैचेस में सिर्फ 82 बनाए थे, बट 82 बनाए इसका रीज़न ये था कि इनको बैटिंग ज़्यादा नहीं मिली थी। छः मैचेस में से सिर्फ तीन ही मैचेस में बैटिंग मिली थी, जिसमें इनका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहा था और दो विकेट्स निकाली थी। तो विद बैट इनका फॉर्म अभी भी अच्छा चल रहा है, पिछला सीजन तो इनके लिए अच्छा गया ही था। शिवम दुबे ने मुंबई के लिए सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में पाँच मैचेस में 161 बनाए थे 40 के एवरेज से, इनका फॉर्म भी डोमेस्टिकली बहुत अच्छा रहा है, ठीक है। तो वॉच आउट फॉर हिम, बहुत अच्छा कैमियो आपको खेलते हुए दिख सकते हैं और बहुत अच्छे डिफरेंशियल प्लेयर का काम कर सकते हैं। उसके बाद थे क्रिस मॉरिस, जिन्होंने पाँच मैच में पाँच विकेट्स निकाली थी, किसमें, C S A T twenty challenge जो साउथ अफ्रीका का डोमेस्टिक टूर्नामेंट होता है, उसमें इन्होंने पाँच मैच में पाँच विकेट्स निकाली थी। श्रेयस गोपाल ने सैयद मुश्ताक अली में चार मैच में तीन विकेट्स निकाली थी। एंड्रू टाई ने बिग बैश लीग में सेवनटीन मैचेस में ट्वेंटी वन विकेट्स निकाली थी, तो अच्छी गेंदबाजी रही थी इनकी बिग बैश लीग में। जयदेव उनादकट सैयद मुश्ताक अली में पाँच मैचेस में छः विकेट्स। कार्तिक त्यागी ने रिसेंट कोई क्रिकेट खेला नहीं है। बेंच पे दोस्तों अगर देखोगे तो आपको मुस्तफिजुर रहमान मिलेंगे, जिन्होंने न्यूजीलैंड के सामने एक मैच खेला था जहाँ पे कोई विकेट नहीं मिला था। मयंक मार्कंडे ने सैयद मुश्ताक अली में सात मैच में पाँच विकेट्स निकाली थी। उसके बाद महिपाल लोमरोर ने सात मैचेस में 173 बनाए थे सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में। डेविड मिलर की बात करें तो रिसेंटली जो वनडे सीरीज हुई थी पाकिस्तान के सामने, जिसमें इन्होंने दो मैचेस में दो पचास प्लस के रन बनाए थे, बहुत अच्छे फॉर्म में रहे थे, बट दिक्कत क्या है ना, यहाँ पे इनको खेलने का चांस नहीं मिलेगा। लियाम लिविंगस्टन इंडिया के सामने जो वनडे सीरीज हुई थी उसमें 27 की एक पारी थी, 36 की एक पारी थी, प्लस एक विकेट निकाली थी। के एल राहुल को आउट किया था फुल टॉस बॉल पे, अगर आपको याद होगा, सेकंड वनडे मैच में, सॉरी थर्ड वनडे मैच में, ठीक है। यशस्वी जायसवाल सैयद मुश्ताक अली में पाँच मैचेस में 103 रन बनाए थे और मनन वोहरा ने चार मैचेस में 154 बनाए थे। ये भी ओपनर है, बट मुझे नहीं लगता टीम इनको खिलाने वाली है। तो दोस्तों यार वीडियो को लाइक करना है, बहुत मेहनत से आपके सामने मैं स्टैट्स लेके आया हूँ, बहुत मेहनत करनी पड़ती है। तो अगर आप लोग वीडियो को लाइक करोगे तो अप्रिशिएट करोगे, एक कमेंट करोगे तो बहुत अच्छा लगेगा, अपने दोस्त के साथ शेयर करोगे तो और भी बहुत अच्छा लगेगा। दो मैचेस हम लोग बैक टू बैक विन कर चुके हैं, कोशिश रहेगी कि हम लोग ये मैच भी अच्छे से विन कर जाए।
लास्ट सीजन की बात करें दोस्तों तो लास्ट सीजन में सबसे ज़्यादा रन बनाए थे संजू सैमसन ने राजस्थान के लिए, 14 मैचेस में 375 रन बनाए थे। उसके बाद सेकंड हाईएस्ट रन गेटर रहे थे जॉस बटलर, 13 मैचेस में 328। उसके बाद बेन स्टोक्स ने 285 बनाए थे जिसमें एक 100 भी थी, ठीक है। पिछले सीजन की बात है जो यूएई में हुआ था। राहुल टेवाटिया का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहा था, 14 मैचेस में 255 रन बनाए थे। वो पाँच छक्के तो आपको याद ही होंगे, शेल्डन कॉटरेल को लगाए थे पंजाब किंग्स के अगेंस्ट ही, बट इस साल शेल्डन कॉटरेल नहीं खेलेंगे पंजाब के लिए। रियान पराग ने 12 मैचेस में 86 रन बनाए थे। उसके बाद महिपाल लोमरर ने तीन मैचेस में 59 बनाए थे। यशस्वी जायसवाल तीन मैचेस जरूर खेले थे बट सिर्फ 40 ही रन बना पाए थे और मुझे नहीं लगता यहाँ पे ज़्यादा चांसेस इनको मिलने वाले हैं। मोस्ट विकेट्स की बात करें तो क्रिस मॉरिस ने नाइन मैचेस में 11 विकेट्स निकाली थी बट राजस्थान के लिए नहीं। लास्ट ईयर क्रिस मॉरिस खेले थे बेंगलोर के लिए, तब उन्होंने नाइन मैचेस में 11 विकेट्स निकाली थी। राहुल टेवाटिया ने 10 विकेट्स निकाली थी, श्रेयस गोपाल ने भी 10 विकेट्स निकाली थी। त्यागी थे नाइन विकेट्स और उनादकट को सिर्फ चार विकेट्स मिली थी। उनादकट का लास्ट सीजन हो सकता है आईपीएल का, अगर इस सीजन में अच्छा नहीं किया तो शायद ही अगले सीजन में कोई टीम इनको खरीदे। बेन स्टोक्स ने आठ मैच में दो विकेट्स निकाले थे और एंड्रू टाई ने एक मैच में एक विकेट निकाला था। जोफ्रा आर्चर ने सबसे ज़्यादा विकेट्स निकाले थे राजस्थान के लिए ट्वेंटी विकेट्स, बट आपको पता है Jofra Archer is not available right now, तो फिर उनके बारे में बात करके कोई मतलब नहीं बनता। दोस्तों अब बात करते हैं पंजाब किंग्स की। तो पंजाब किंग्स की कुछ इस तरीके से प्लेइंग इलेवन रहेगी। यहाँ पे भी आपको चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। टॉप फोर तो यही होने वाले हैं, कोई डाउट नहीं है, टॉप फोर यही खेलेंगे। बट नंबर पाँच पे कौन खेलेगा ये कहना मुश्किल, या तो दीपक हुड्डा खेलेंगे या फिर मनदीप सिंह खेलेंगे, दोनों में से कोई एक खेलेगा। मेरे हिसाब से शाहरुख खान को टीम नंबर छः पे जरूर खिलाएगी। जिस तरीके से शाहरुख खान का फॉर्म रहा है, टीम शाहरुख खान को जरूर खिलानी चाहिए at number six, but Deepak Hooda और मनदीप सिंह दोनों में से कोई एक खेलना चाहिए। बॉलर्स में मेरे हिसाब से जाहिर रिचर्डसन कंफर्म खेलेंगे, मोहम्मद शमी कंफर्म खेलेंगे, बिश्नोई और मुरुगन अश्विन कंफर्म खेलने चाहिए, या फिर इन दोनों स्पिनर्स में से कोई एक स्पिनर नहीं खेलेगा और उनके जगह पे अर्शदीप टीम और अर्शदीप सिंह को टीम खिला सकती है जो फास्ट बॉलर है। देखते टीम क्या खिलाती है, ठीक है। जॉर्डन और राइली मेरेडिथ दोनों में से कोई एक खेलना चाहिए। मेरे हिसाब से हो सकता है कि टीम राइली मेरेडिथ के साथ जाए, क्योंकि जो वानखेड़े की पिच यहाँ पे पेसर्स को बाउंस मिलता है और राइली मेरेडिथ का जिस तरीके से राइली मेरेडिथ 150 तक बॉलिंग कर लेते हैं, तो हो सकता है कि जॉर्डन के जगह पे आपको राइली मेरेडिथ खेलते हुए दिखे और बहुत ज़बरदस्त डिफरेंशियल प्लेयर का काम करेंगे। हो सकता है आपको तीन से चार विकेट्स निकालते हुए दिख जाए, ठीक है। तो वॉच आउट फॉर हिम। अगर देखो यहाँ पे ईशान पोरेल खेलते हैं ना, तो याद रखना बहुत अच्छा काम करेंगे। जिस तरीके से फर्स्ट मैच में हर्षल पटेल ने काम किया, सेकंड मैच में आवेश खान ने काम किया, ईशान पोरेल अगर खेलते हैं ना, ये आपको मैच विनिंग विकेट्स निकालते हुए दिख सकते हैं, बहुत अच्छे बॉलर है। रिसेंट फॉर्म की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो के एल राहुल का रिसेंट फॉर्म देख सकते हो। पाँच टी ट्वेंटीज़ में, सॉरी चार टी टेस्ट में, टी ट्वेंटी में बिल्कुल अच्छे फॉर्म में नहीं थे इंग्लैंड के सामने, बट अगले जो तीन वनडे खेले थे जिसमें एक हंड्रेड इनका आया था, तो फॉर्म इनका अच्छा चल रहा है और इनको वानखेड़े बहुत पसंद आता है। मयंक अग्रवाल ने रिसेंटली ज़्यादा कुछ क्रिकेट नहीं खेला है, टेस्ट मैचेस खेले हैं, तो उसका कोई मतलब नहीं बनता।
क्रिस गेल पीएसएल में दो मैचेस खेले थे, 39 और 68 रन बनाए थे, बहुत अच्छे फॉर्म में रहे थे पीएसएल में, ठीक है। निकोलस पूरन की बात करें तो श्रीलंका के सामने तीन टी ट्वेंटीज़ खेले थे, 23 इनका हाई स्कोर रहा था। रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं रहा है, बट जिस तरीके से प्लेयर है वानखेड़े में रन बना सकते हैं। दीपक हुड्डा ने सैयद मुश्ताक अली नहीं खेली थी, उसके बाद विजय हज़ारे ट्रॉफी में भी नहीं खेले थे, तो रिसेंट क्रिकेट इन्होंने खेला नहीं है। शाहरुख खान आठ मैचेस में आपको सिर्फ 88 रन दिखाई दिए होंगे सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में, बट इन्होंने बल्लेबाजी बहुत कम मैचेस में करी थी क्योंकि नीचे बैटिंग करते फिनिशर है। स्ट्राइक रेट इनका देखो 220 के स्ट्राइक रेट से बैटिंग करते हैं और सुनने में आया है कि पोलार्ड के जैसे ही इनमें ताकत है बड़े शॉट लगाने की, तो बहुत अच्छा काम कर सकते हैं एज अ फिनिशर, ठीक है। जाहिर रिचर्डसन की बात करें तो न्यूजीलैंड के सामने जो टी ट्वेंटी सीरीज हुई थी उसमें पाँच मैचेस में इन्होंने चार विकेट्स निकाले थे, ये भी बहुत अच्छे डेथ बॉलर है, प्लस ये बैटिंग भी कर लेते ज़रूरत पड़ने पे। क्रिस जॉर्डन ने इंडिया के सामने पाँच मैचेस में चार विकेट्स निकाली थी, इनका थोड़ा खेलने पे डाउट है मुझे, राइली मेरेडिथ को टीम खिला सकती है। मोहम्मद शमी की बात करें, इन्होंने रिसेंटली कोई भी नहीं क्रिकेट खेला, इंजर्ड हो हो गए थे ऑस्ट्रेलिया टूर पे, उसके बाद बिल्कुल क्रिकेट नहीं खेला है, तो इनके लिए बहुत टाइम के बाद क्रिकेट होगा, बट जिस तरीके से ये बॉलर है अच्छा कर सकते हैं। रवि बिश्नोई सैयद मुश्ताक अली में सात मैचेस में ग्यारह विकेट्स थी और मुरुगन अश्विन को आठ मैचेस में दस विकेट्स मिली थी। दोनों स्पिनर्स ने अच्छा किया था, हो सकता है दोनों स्पिनर एक साथ खेले या फिर दोनों में से कोई एक स्पिनर खेले, तो ये थोड़ा देख के चलोगे। बेंच पे मनदीप सिंह है जिन्होंने सैयद मुश्ताक अली में सात मैचेस में 185 बनाए थे, जिसमें 99 का हाई स्कोर रहा था नोट आउट, ठीक है। सरफराज खान पाँच मैचेस में 115 रन बनाए थे, ठीक लगे थे, यहाँ पे खेलने के चांसेस बहुत कम बनेंगे। डेविड मलान इंडिया के सामने जो टी ट्वेंटी सीरीज हुई थी उसमें 24, 24, 68 का जी जो पारी थी लास्ट मैच में वो बहुत इंटरेस्टिंग रही थी, तो डेविड मलान का फॉर्म अच्छा चल रहा है। मोइजेस हेनरिकस की बात करें तो इन्होंने पाँच मैचेस में 155 रन बनाए थे, कब? बिग बैश लीग में, तो बिग बैश लीग में इनका ठीक परफॉर्मेंस रहा था, यहाँ पे खेलने के चांसेस कम हैं। फैबियन एलन ने श्रीलंका के सामने तीन मैचेस खेले थे, तीन मैचेस में से दो मैचेस में विकेट्स इनको मिली थी और 21 का हाईएस्ट स्कोर रहा था, जिसमें आई थिंक इन्होंने छः गेंदों में 21 रन बनाए थे, जिसमें तीन सिक्सेस थे, ठीक है। लास्ट मैच की बात है, बहुत मैच विनिंग इनकी यह कैमियो रहा था। जलज सक्सेना ये बहुत अच्छा न्यू रिक्रूट है, पाँच मैचेस में इन्होंने दस विकेट्स निकाले थे सैयद मुश्ताक अली में, प्लस ये जरूरत जरूरत पड़ने पे बड़े शॉट लगा लेते हैं। प्रभसिमरन सिंह पंजाब के लिए ओपन करते हैं डोमेस्टिकली और यहाँ पे भी आप पंजाब को ही खेलते हुए दिखेंगे। सात मैचेस में इन्होंने सैयद मुश्ताक अली में 341 बनाए थे 85 के एवरेज से, बहुत ज़बरदस्त बैटिंग करी थी, बट यहाँ पे खेलने के चांसेस बहुत कम मिलेंगे। अर्शदीप सिंह ने सात मैच में दस विकेट्स निकाली थी सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में, ये खेल सकते हैं। दोनों स्पिनर में से कोई एक स्पिनर खेलेगा और फिर टीम अर्शदीप सिंह को खिला सकती है क्योंकि ये भी डेथ में अच्छी गेंदबाजी कर लेते हैं। राइली मेरेडिथ तीन मैचेस खेले थे न्यूजीलैंड के सामने, तीन मैचेस में चार विकेट्स निकाली थी, पेस बहुत ज़बरदस्त है इनके पास, 145 प्लस आराम से डाल लेते हैं और वानखेड़े के स्टेडियम में अच्छी गेंदबाजी कर सकते हैं, तो मुझे लगता है बहुत अच्छा डिफरेंशियल प्लेयर का काम करेंगे। उसके बाद आते हैं ईशान पोरेल पे, ये ना आपके लिए गेम चेंजर साबित हो सकता है अगर इनको टीम खिला लेती है। पाँच मैचेस में तेरह विकेट्स थे सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में, पिछले दो तीन साल से डोमेस्टिक सर्किट में बहुत तगड़ा इनका परफॉर्मेंस रहा है, इनको चांस नहीं मिल रहा है पता नहीं क्यों, बट ये खेल सकते हैं, तो टीम इनको शायद खिला ले, देख के चलना, अगर खेलेंगे तो ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना है, ठीक है।
बात करते हैं दोस्तों लास्ट सीजन की, तो केएल राहुल ने ऑब्वियसली पूरे टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा रन बनाए थे, पर ऑरेंज कैप विनर रहे थे, 670 रन बनाए थे 55 के एवरेज से। उसके बाद मयंक अग्रवाल आते, इन्होंने भी 424 बनाए थे जिसमें एक 100 शामिल था। पूरन ने 353 बनाए थे, इनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा था। गेल ने भी 288 बना दिए थे सात ही मैचेस में, तो गेल का भी परफॉर्मेंस अच्छा रहा था पिछले सीजन में। तो ये चारों टॉप फोर बैट्समैन से पंजाब के जिन्होंने पिछले सीजन में अच्छा किया था। मनदीप सिंह सात मैचेस में 130 रन थे, दीपक हुड्डा ने सात मैचेस में 101 रन बनाए थे, सरफराज खान ने पाँच मैचेस में 33 बनाए थे और प्रभसिमरन सिंह दो मैचेस खेले थे, 15 रन बनाए थे। मोस्ट विकेट्स की बात करें दोस्तों तो मोहम्मद शमी ने पिछले सीजन में 14 मैचेस में 20 विकेट्स निकाली थी, बहुत अच्छी गेंदबाजी रही थी। बिश्नोई को 12 विकेट्स थी, मुरुगन अश्विन को 10 विकेट्स थी, अर्शदीप सिंह को 9 विकेट्स थी और क्रिस जॉर्डन को भी 9 विकेट्स मिली थी। तो यही कुछ बॉलर्स आपको खेलते हुए दिख सकते हैं। दोस्तों सारे स्टैट्स आपके साथ बहुत अच्छे से शेयर किया हूँ, तो यार वीडियो को लाइक करना है, ठीक है, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलना है। अगर आपके पास टाइम है तो एक छोटा सा कमेंट कर सकते हो और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर भी कर सकते हो। दोस्तों अब बात करते हैं हेड टू हेड के स्टैट्स की। तो दोस्तों दोनों टीम्स के बीच में हो चुके हैं 21 मैचेस, जिसमें पंजाब किंग्स ने 9 मैचेस जीते हैं और राजस्थान रॉयल्स ने 12 मैचेस जीते। पिछले सीजन दो, दो मैचेस हुए थे, दोनों के दोनों राजस्थान रॉयल्स ही जीती थी। एक मैच तो आपको पता है जो शारजा के ग्राउंड में था, शेल्डन कॉट्रेल का अगेंस्ट राहुल तेवतिया ने पाँच गेंदों में पाँच सिक्सेस लगाए थे, वो एक मैच वो जीते थे और, और एक मैच था जहाँ पे आसानी से चेस कर लिया था। तो दोनों बार चेस किया था आरआर ने और दोनों बार जीत गए थे। मोस्ट रन्स की बात करें दोस्तों, दोनों टीम्स के बीच में जब मैचेस हुए हैं तो अब क्या निकल के आया है, तो संजू सैमसन ने 400 रन बनाए हैं दोनों टीम्स के बीच में सबसे ज़्यादा run. KL Rahul second highest run getter है, 350 रन बनाए हैं राजस्थान के, सॉरी पंजाब के लिए राजस्थान के अगेंस्ट। जॉस बटलर ने 251 रन, क्रिस गेल ने 217 रन, मयंक अग्रवाल ने 156 रन बनाए हैं। मोस्ट विकेट्स की बात करें तो बेन स्टोक्स ने छः विकेट्स निकाली है और मोहम्मद शमी ने पाँच विकेट्स निकाली है। तो कुछ इस तरीके से हेड टू ये हेड टू हेड स्टैट्स है। अब बात करते हैं वेन्यू स्टैट्स की। तो इस ग्राउंड पे पिछले कुछ इनिंग्स की अगर बात करें तो पिछले दो इनिंग्स देख सकते हो जॉस बटलर की इस ग्राउंड में आईपीएल में, एक 94 की इनिंग है, एक 89 की इनिंग है। ऑब्वियसली मुंबई इंडियंस के सामने ही है क्योंकि मुंबई के ही मैचेस होते हैं, तो इसी वजह से तो जॉस बटलर को ये ग्राउंड बहुत पसंद आता है। संजू सैमसन की बात करें तो 26 के एक पारी सेम मैच में, 31 की पारी सेम मैच में, तो संजू सैमसन ने भी अच्छा किया है। बेन स्टोक्स ने एक मैच में दो विकेट्स निकाली थी, बैटिंग करी नहीं है पिछले कुछ मैचेस में इस ग्राउंड पे। एंड्रू टाई ने पंजाब के लिए चार विकेट्स निकाली थी, याद रखना पंजाब के लिए एंड्रू टाई ने चार विकेट्स निकाली थी इसी ग्राउंड पे। उसके बाद आते के एल राहुल पंजाब के लिए निकाली थी फिर या फिर कोई और थी, याद नहीं मुझे कंफर्म, बट चार विकेट्स इस ग्राउंड पे निकाली है एंड्रू टाई ने। के एल राहुल ने इस ग्राउंड पे 94 की एक अच्छी पारी खेली है, एक 100 की पारी खेली, तो के एल राहुल को भी एक ग्राउंड बहुत पसंद आता है। क्रिस गेल ने 18 रन की एक पारी और 63 रन की एक पारी खेली है इस ग्राउंड पे, और मोहम्मद शमी ने तीन विकेट्स इस इस ग्राउंड पे पिछले मैच में निकाले हैं। तो ये पिछले दो तीन मैचेस के स्टैट्स है दोनों टीम्स के, और दोनों टीम्स के ये ना बेस्ट मेन प्लेयर्स होने वाले इस मैच के लिए, तो इन पे आपको फोकस करके चलना है।
दोस्तों अब बात करते हैं प्लेयर बैटल्स की। तो सबसे पहले बात करेंगे राजस्थान रॉयल्स के बैट्समैन वर्सेस पंजाब किंग्स के बॉलर्स। तो जॉस बटलर की बात करें तो शमी ने दो बार आउट किया, बटलर को परेशान किया है। 21 बॉल में सिर्फ 25 रन देके दो बार आउट किया है और अंदर आती हुई गेंद बटलर को हमेशा परेशान करती है और मोहम्मद शमी परेशान हो सकते हैं, सॉरी परेशान कर सकते हैं। अर्शदीप सिंह ने एक बार आउट किया है, आई थिंक 2019 में आउट किया था। जाहिर रिचर्डसन ने एक बार आउट किया है और ये बिग बैश लीग में आउट किया है, बारह गेंदों में आठ रन देके। जॉर्डन अब तक आउट नहीं कर चुके जॉस बटलर को। रवि बिश्नोई ने अब तक आउट नहीं किया है, मुरुगन अश्विन ने नहीं किया, राइली मेरेडिथ ने तेरह गेंदों में बाईस रन दिए है, बटलर को बिग बैश लीग में आउट नहीं किया है। बेन स्टोक्स की बात करते हैं तो बेन स्टोक्स को मोहम्मद शमी ने एक बार आउट किया है, जॉर्डन ने एक बार आउट किया है, बाकी किसी बॉलर ने आउट नहीं किया। संजू सैमसन की बात करें तो शमी एक बार आउट कर चुके हैं, बाकी किसी बॉलर ने आउट नहीं किया है संजू सैमसन को। राहुल तेवतिया की बात करें तो राहुल तेवतिया को शमी ने एक बार आउट किया है, बाकी किसी बॉलर ने आउट नहीं किया। और शिवम दुबे की बात करें तो शमी ने अब तक आउट नहीं किया, बट जॉर्डन ने एक बार आउट जरूर किया है, बाकी बॉलर्स ने शिवम दुबे को अब तक आउट नहीं किया है। ठीक है, अब बात करते हैं पंजाब के बैट्समैन वर्सेस राजस्थान के बॉलर्स। तो के एल राहुल को बेन स्टोक्स ने तीन बार आउट किया। एक्चुअली यहाँ पे नाम निकल चुका है, कैसे पता नहीं, बट यहाँ पे बेन स्टोक्स होना चाहिए जितना मुझे पता है, तो हम लोग यहाँ पे डाल देते हैं बेन स्टोक्स का नाम। तो बेन स्टोक्स ने आउट किया है तीन बार, दो बार I think T T twenty international में आउट किया है और एक बार आईपीएल में आउट किया और थर्टी सेवन गेंदों में सिर्फ फोर्टी रन दिए। तो इंटरेस्टिंग स्टैट्स है, देख के चलोगे। उनादकट ने एक बार जरूर आउट किया है, बट फोर्टी थ्री गेंदों में सेवेंटी टू रन भी दिए हैं। टाई ने एक बार आउट किया है, मॉरिस ने एक बार आउट किया है, बट ट्वेंटी थ्री बॉल में फोर्टी वन रन भी दिए हैं। त्यागी, गोपाल और टेवाटिया ने अब तक आउट नहीं किया। मयंक अग्रवाल की बात करें तो स्टोक्स ने मयंक अग्रवाल को भी एक बार आउट किया है, क्रिस मॉरिस एक बार आउट कर चुके हैं, बाकी किसी भी बॉलर ने आउट नहीं किया। श्रेयस गोपाल के अगेंस्ट पंद्रह गेंदों में फोर्टी वन रन निकाले हैं मयंक अग्रवाल ने। क्रिस गेल की बात करें तो मॉरिस ने 54 बॉल में सिर्फ 50 रन देके तीन बार आउट किया। ये बैटल ना ज़बरदस्त होने वाला है। मुझे, मुझे लगता है जैसे ही क्रिस गेल आएंगे आपको क्रिस मॉरिस बॉल बॉलिंग करते हुए दिखने वाले हैं। तो यहाँ पे जो भी जीतेगा मुझे लगता है कि उसका टीम पे बहुत इफेक्ट होने वाला है, मैच पे बहुत इफेक्ट होने वाला है। बेन स्टोक्स 34 बॉल में 69 रन देके एक बार आउट किया है, ठीक है। एंड्रू टाई ने एक बार आउट किया, बाकी किसी भी बॉलर ने आउट नहीं किया है, प्लस रन भी बहुत दिए हैं। उनादकट ने 28 गेंदों में 72 रन दिए क्रिस गेल को। निकोलस पूरन की बात करें तो बेन स्टोक्स ने पाँच गेंदों में एक रन देके दो बार बेन स्टोक्स ने आउट किया निकोलस पूरन को। ये बैटल भी इंटरेस्टिंग बनेगा। उनादकट, कार्तिक त्यागी, श्रेयस गोपाल ने अब तक निकोलस पूरन को आउट नहीं किया है। तो बेन स्टोक्स आपको कॉमन दिख रहा होगा हर जगह पे। तो Ben Stokes is very important as a bowler, as a batsman. Allrounder का बहुत अच्छा काम करेंगे क्योंकि ओपन करेगा। और इधर आपको मोहम्मद शमी कांस्टेंट दिखे जिन्होंने बहुत अच्छी गेंदबाजी करी हर बॉल बैट्समैन के सामने। तो इन दो बॉलर्स पे आपको फोकस करके चलना है, ठीक है दोस्तों। यार वीडियो को लाइक करना है, बहुत इंपॉर्टेंट स्टैट्स मैं आपके साथ शेयर कर चुका हूँ, तो वीडियो को लाइक करोगे, वीडियो पे कमेंट करोगे और अपने दोस्तों के साथ शेयर करोगे।
दोस्तों इस मैच में है क्रेडिट्स के बहुत ज़्यादा इश्यूज़। आपको क्रेडिट्स मैनेज करने के लिए कोई ना कोई बड़ा प्लेयर ड्रॉप करना ही पड़ेगा। प्लस यहाँ पे विकेट कीपर सेक्शन में इतने अच्छे प्लेयर्स अवेलेबल है कि ऑलराउंडर सेक्शन में या फिर आपको विकेट कीपर सेक्शन में कहीं ना कहीं आपको सेक्रीफाइस करना ही पड़ने वाला है, ठीक है। तो चलो बना लेते हैं टीम। सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन में आपको मिलेंगे के एल राहुल, जो विकेट कीपिंग के साथ ओपनिंग करेंगे पंजाब के लिए। संजू सैमसन जो वन डाउन आएंगे, प्लस मेरे हिसाब से विकेट कीपिंग करनी चाहिए। बटलर और संजू सैमसन दोनों में से कोई एक विकेट कीपिंग करेगा। उसके बाद बटलर है जो ओपन करेंगे, उसके बाद निकोलस पूरन है जो नंबर चार पे आएंगे। सो जो चारों के चारों कितने ज़बरदस्त प्लेयर है, बट दिक्कत क्या है ना, चारों को नहीं ले पाओगे। एक तो क्रेडिट्स के भी इश्यूज है, आपको ऑलराउंडर सेक्शन में भी प्लेयर्स लेने हैं तो चारों प्लेयर्स को नहीं ले पाओगे। मैं अभी के लिए राहुल को ले रहा हूँ और जॉस बटलर को ले रहा हूँ। दोनों का परफॉर्मेंस इस ग्राउंड पे पिछले दोनों इनिंग्स में बहुत ज़बरदस्त रहा है, तो मैं दोनों को छोड़ना नहीं चाहता, दोनों के साथ जाना चाहता हूँ। आप लोग संजू सैमसन को भी ले सकते हो अगर क्रेडिट्स मैनेज कर पाओ। बस क्रेडिट्स मैनेज नहीं कर पा रहा हूँ, इसी वजह से मैं संजू सैमसन को नहीं ले पा रहा हूँ, वरना कोई परेशानी नहीं, आप लोग बिल्कुल संजू सैमसन को ले सकते हो। ऐसे प्लेटफॉर्म पे खेलते हो जहाँ पे क्रेडिट्स के कुछ इश्यूज़ नहीं है, तो संजू सैमसन को अपने टीम में ज़रूर रखोगे। उसके बाद आते हैं निकोलस पूरन, इनको भी रखे हुए क्योंकि ये आएंगे नंबर चार पे। जिस तरीके से इनकी बैटिंग है, ये गेम को वन साइड इधर से उधर कर सकते हैं, ठीक है। तो निकोलस पूरन को जरूर ट्राई करोगे। और ग्रैंड लीग में कब कब ट्राई करना, जब टॉप ऑर्डर में से मयंक या फिर राहुल में से किसी एक को ड्रॉप कर दोगे, तब आप लोग निकोलस पूरन को एट नंबर फोर जरूर ट्राई करोगे और कैप्टन भी कर सकते हो। आपको ये थर्टी फाइव गेंदों में एटी रन बनाते हुए भी दिख सकते हैं, तो यू कैन ट्राई हिम. उसके बाद प्रभसिमरन सिंह के चांसेस कम है खेलने के, फॉर्म बहुत ज़बरदस्त है बट खेलेंगे नहीं। अनुज रावत का फॉर्म अच्छा है बट ये भी खेलेंगे नहीं, ठीक है। बैटिंग सेक्शन में चलते हैं। मयंक अग्रवाल ऑब्वियस पी के लेके चलूँगा, जिस तरीके से इनका फॉर्म रहा है पूरे इंडिया के लिए और पिछले साल आईपीएल में प्लस वानखेड़े के स्टेडियम में अच्छा कर सकते हैं, मैं इनको लेके चलूँगा। ग्रैंड लीग में ड्रॉप करोगे, ग्रैंड लीग में इनको मैक्सिमम टीम्स में ड्रॉप करने की कोशिश करोगे अगर पंजाब की पहले बैटिंग आती है, ठीक है। सेकंड आएगी तो फिर मैक्सिमम टीम्स में अपने टीम में रखोगे। मलान और गेल दोनों में से कोई एक ही खेलेगा, इतना कन्फर्म है, मलान और गेल दोनों में से कोई एक ही खेलेगा। जिस तरीके से लास्ट टूर्नामेंट में इन्होंने गलती करी थी, गेल को स्टार्टिंग के छः मैचेस में नहीं खिलाया था, मुझे नहीं लगता पंजाब इस बार ये गलती करेगी। मुझे लगता है टीम पंजाब के स्टार गेल के स्टार साथ ही स्टार्ट करेगी, हम लोग गेल को ही लेते हैं। डेविड मलान मुझे नहीं लगता खेलने वाले, ठीक है। अगर खेलेंगे तो ऑब्वियस लेना है और क्रेडिट भी फिर आपके मैनेज हो जाएंगे, फिर आप लोग संजू सैमसन को भी यहाँ पे ले पाओगे। बट मुझे लगता है कि गेल ही खेलेंगे तो गेल को लेके चलें और गेल को छोड़ने का रिस्क नहीं ले सकते हो। जिस तरीके से फॉर्म रहा है और इनको वानखेड़े पसंद भी आता है तो गेल को लेके चलते हैं। उसके बाद है लियाम लिविंगस्टन और डेविड मिलर। डेविड मिलर का भी फॉर्म बहुत अच्छा रहा है, लियाम लिविंगस्टन का भी फॉर्म अच्छा रहा है, बट दोनों नहीं खेलने वाले, तो कोई मतलब नहीं बनता इनके बारे में बात करने के। अगर गुगली डाल देती है कोई टीम, इनको खिला लेती है तो ऑब्वियसली ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छे पिक बनेंगे। जायसवाल भी नहीं खेलेंगे, खेलते भी है तो ओपन करेंगे वरना नहीं खेलेंगे। रियान पराग, ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग चॉइस है, नंबर चार पे आ सकते हैं। अगर नंबर चार पे आ गए ना दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट पिक बनेंगे। बट दिक्कत क्या है रियान पराग के साथ, अगर नंबर चार पे पहले दिखा भी दे बट नंबर जो टॉप थ्री बैट्समैन इनके, ये अगर मैक्सिमम ओवर्स खेल जाते हैं, फोर्टीन टू फिफ्टीन ओवर्स अगर ये तीनों खेल जाते हैं तो रियान पराग के ऊपर राहुल तेवाटिया आ जाएंगे, शिवम दुबे आ जाएंगे, तो हो सकता है रियान पराग को बैटिंग ही ना मिले। तो ये टेंशन रियान पराग के साथ है। अभी के लिए पराग के साथ ही जा रहा हूँ क्योंकि नंबर चार पे आ सकते हैं, तो इनको लेके चलते, हो सकता है फाइनल टीम में मैं चेंज कर जाऊँ, तो अभी के लिए रियान पराग। मनदीप सिंह, दीपक हुड्डा दोनों में से कोई एक खेलेगा, दोनों में से जो भी खेलेगा आप लोग बिल्कुल ले सकते हो क्योंकि नंबर पाँच पे बैटिंग को आएंगे। मोस्टली ग्रैंड लीग में प्रेफर करोगे, स्मॉल लीग के लिए मैं रिकमेंड नहीं करने वाला हूँ, ठीक है। ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना। अगर टॉप ऑर्डर फेल होगा पंजाब का तो मनदीप सिंह, दीपक हुड्डा एक अच्छी पारी खेलते हुए दिख सकते हैं, तो जरूर ट्राई कर सकते हो। महिपाल लोमरोर का भी फॉर्म अच्छा है डोमेस्टिक में, बट खेलेंगे नहीं। सेम विथ मनन वोहरा, ये भी मेरे हिसाब से नहीं खेलेंगे। सरफराज खान और शाहरुख खान दोनों में से कोई एक खेलेगा, मुझे लगता है शाहरुख खान ही खेलेंगे मैक्सिममली। शाहरुख खान कौन से, ये एस आर के शाहरुख खान नहीं, ये तमिलनाडु वाले शाहरुख खान है, ये खेलेंगे। और ये खेलेंगे ना दोस्तों बहुत अच्छा डिफरेंशियल प्लेयर का काम करेंगे क्योंकि टीम इनको प्रमोट कर सकती है, ठीक है, टीम इनको प्रमोट कर सकती है और पंद्रह बीस गेंदे भी खेल जाए तो ये तीस पैंतीस रन आराम से बना सकते हैं, इस क्वालिटी के ये प्लेयर है, ऐसा सुनने में आया है और मैंने देखा भी है, कुछ आ, मैंने वीडियोस भी देखे हैं। तो Shahrukh Khan is very good differential player, plus आपके क्रेडिट्स भी सेव हो जाएंगे। Watch out for him, grand league में जरूर ट्राई करना, ठीक है। चलते हैं अभी हम लोग ऑलराउंडर सेक्शन में। यहाँ पे बेन स्टोक्स, क्रिस मॉरिस दोनों इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर से दोनों को लेंगे। बेन स्टोक्स तो बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्रिस मॉरिस गेल को परेशान कर सकते हैं, इनको डेथ में गेंदबाजी करेंगे, विकेट्स लेने के चांसेस बनेंगे, स्विंग करवाएंगे न्यू बॉल के साथ, तो इंपॉर्टेंट है, इनको मैं छोड़ना नहीं चाहता। पब्लिक इनको छोड़ के आएगी, इनको मॉरिस को ड्रॉप करके आप लोग संजू सैमसन को भी डायरेक्टली ले सकते हो, कोई परेशानी नहीं है। बट मैं मॉरिस के साथ जाऊंगा क्योंकि दो विकेट्स भी लेगा तो पचास पॉइंट्स देगा। संजू सैमसन पचास पॉइंट्स बनाने के लिए इस इनको तीस चालीस रन बनाने पड़ेंगे, ठीक है, तो मैं मॉरिस के साथ जा रहा हूँ। मोइजेस हेनरिकस मुझे नहीं लगता टीम इनको खिलाएगी फर्स्ट मैच में, ठीक है, जिस तरीके से पंजाब की बैटिंग है मोइजेस हेनरिकस की जरूरत शायद पहले मैच में इनको ना पड़े तो नहीं खिलाएगी। Rahul Tewatia again a very good player, but problem क्या है ना, क्रेडिट्स नहीं है मेरे पास ना, दिक्कत यही आ रही है, मुझे आधा क्रेडिट कम पड़ने वाला है, तो मैं राहुल तेवाटिया को नहीं ले पाऊंगा। इनका सिलेक्शन देखो ओनली 24%, ग्रैंड लीग के लिए कितने बढ़िया पिक है यहाँ से पता चल जाएगा, तो ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना है, बिल्कुल मिस नहीं करना है। उसके बाद again very good player Shivam Dube, इनका डोमेस्टिकली फॉर्म अच्छा रहा है, दो ओवर्स तो गेंदबाजी ये करेंगे वानखेड़े में, और जिस तरीके से इनकी बैटिंग है इनको प्रमोट भी किया जा सकता है नंबर चार पे, ठीक है, तो देख के चलोगे, बहुत अच्छे प्लेयर का काम करेंगे। मैं थोड़ा कंफ्यूज हूँ शिवम दुबे में, मैं लेना जरूर चाहता हूँ, इलेवन प्लेयर का जो मैं ऑप्शन दूंगा उसमें शिवम दुबे का नाम जरूर आएगा। Fabian Allen left arm orthodox है, प्लस राइट हैंडेड बैट्समैन है, बड़े शॉट लगा लेते हैं, अच्छी गेंदबाजी कर लेते हैं, बट पंजाब मुझे नहीं लगता इनको अभी खिलाने वाली है। जलज सक्सेना ये भी बहुत अच्छे पिक है, बट नहीं खेलेंगे, ये भी उत्कर्ष सिंह भी मेरे हिसाब से नहीं खेलेंगे, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन में चलते हैं, याद रखना ऑलराउंडर सेक्शन में अगर जलज सक्सेना को टीम गुगली डाल के खिला लेती है ना दोस्त, इनको ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करोगे, ठीक है।
बॉलिंग सेक्शन में चलते हैं। मोहम्मद शमी ऑब्वियस पिक, इनको लेके चलेंगे, डेथ में डालेंगे, न्यू बॉल के साथ डालेंगे, सिम कराएंगे, स्विंग करवाएंगे, यॉर्कर डालेंगे, बाउंसर डालेंगे, विकेट लेने के चांसेस बनाएंगे, इनको लेके चलेंगे। Jofra Archer is not available, public अभी लेके आई क्योंकि मैक्सिमम पब्लिक को पता ही नहीं होता कि कौन खेलने वाला है कौन नहीं खेलने वाला है। जैसे प्लेइंग इलेवन आती है, रेड डॉट और ग्रीन डॉट दिखता है, उस हिसाब से लोग चेंज कर लेते हैं। अभी के अभी के लिए नाम के साथ गए हैं, बट ये चार मैचेस के लिए नहीं है, तो इनके तरफ देखना ही नहीं है, ठीक है। उसके बाद मैं जाने वाला हूँ झाई रिचर्डसन के साथ। अभी दिक्कत क्या है ना, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा इनका 72%, इनका 71% सिलेक्शन है, बाकी सब बॉलर्स का सिलेक्शन 30%, 28% सारे सेम बॉलर्स है, कॉमन बॉलर्स है, लोगों को कोई भी पसंद नहीं है। इसी वजह से किसी ने जॉर्डन को लिया है, किसी ने रिचर्डसन को लिया है, कोई टाई को लेके आएगा, तो आपको यहाँ पे चेंजेस देखने को मिलने वाले, बट बहुत अच्छे डिफरेंशियल बॉलर्स है। देखो झाई रिचर्डसन पावर प्ले में आएगा, प्लस ये डेथ में डालेगा और बहुत अच्छी गेंदबाजी करता है, विकेट लेता है। जनरली ये ना जनरली विकेट ले ही लेता है, तो बहुत अच्छा पिक है, ज़रूरत पड़ने पे बड़े शॉट लगा लेता है। क्रिस जॉर्डन ये भी अच्छा डेथ बॉलर है, ठीक है। अर्शदीप सिंह, इसने भी पिछले सीजन में डेथ गेंद डेथ में अच्छी गेंदबाजी करी थी, डोमेस्टिक में अच्छी गेंदबाजी करके आया है, अगर खेलेगा तो ये भी बहुत बढ़िया डिफरेंशियल पिक का काम करेगा। एंड्रयू टाई, ये एक, एक सीजन में इन्होंने पर्पल कैप जीता है ipl में, समझ सकते हो किस लेवल के बॉलर है। जिस साल इन्होंने पर्पल कैप जीता था ना, बहुत फेमस हुए थे, बहुत फेमस हुए थे, पूरे वर्ल्ड में फेमस हुए थे। बट पिछले कुछ समय में इनका फॉर्म खराब हुआ था, बट फिर से बिग बैश लीग में इन्होंने अच्छा किया है, तो ये फिर से अच्छा करने लगे हैं और ज़रूरत पड़ने पे ये भी बैटिंग कर लेते हैं, तो बहुत अच्छे डिफरेंशियल पिक। रवि बिश्नोई बहुत अच्छे राइट आर्म लेग स्पिनर, इनकी गुगली बहुत बहुत ज़्यादा टर्न करती है, तो again very good pick. Kartik Tyagi recently इनका फॉर्म भी ठीक रहा है, जरूर ट्राई कर सकते हो। मुस्तफिजुर रहमान टाई दोनों में से कोई एक ही खेलेगा, तो जो भी खेलेगा उसको ट्राई कर लेना। श्रेयस गोपाल को मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूंगा इस ग्राउंड पे, जरूर आप लोग रोटेट कर सकते हो, बट ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूंगा। सेम विद जयदेव उनादकट, इनको भी मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। मुरुगन अश्विन, इनकी भी गुगली ज़्यादा बड़ा टर्न मारती है, ग्रैंड लीग में रोटेट करोगे। राइली मेरेडिथ बहुत ही ज़बरदस्त डिफरेंशियल प्लेयर, अगर जॉर्डन टीम में नहीं खेला खेलते तो राइली मेरेडिथ खेलेंगे और ये विकेट निकालेंगे, मेरे हिसाब से 100% विकेट निकालेंगे। ग्रैंड लीग में बहुत अच्छे पिक, एक टीम में ग्रैंड लीग में कैप्टन भी ट्राई करोगे, ठीक है, कैप्टन भी ट्राई कर लेना, बहुत अच्छा काम करते हुए दिख सकते हैं। बाकी मुझे नहीं लगता नीचे से कोई खेलेगा, यहाँ पे फोकस करना है ईशान पोरेल पे। अगर ये बॉलर खेल जाता है, पंजाब अगर इसको खिला लेती है ना, तो ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करोगे। वेरी गुड बॉलर, पिछले पाँच मैचेस में तेरह विकेट से सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में, डोमेस्टिक में इनका फॉर्म बहुत अच्छा रहा है, जरूर ट्राई करना अगर ईशान पोरेल खेलते हैं। बाकी यहाँ पे दर्शन नालकंडे भी बहुत अच्छे बॉलर है, रिसेंट फॉर्म इनका बहुत अच्छा रहा था, I think Vidarbha के लिए खेल रहे थे, जी हाँ, बट मुझे नहीं लगता यहाँ पे खेलने वाले, ठीक है। चेतन सकरिया भी एक अच्छे बॉलर है, ट्राई कर सकते हो अगर खेलते, बट कोई खेलेगा नहीं, ठीक है। तो अभी के लिए क्या करते हैं हम लोग, जाहिर रिचर्डसन को ले लेते हैं और एंड्रू टाई को मैं अपने टीम में रखने वाला हूँ। दोनों अपने अपने टीम के लिए डेथ में गेंदबाजी करेंगे, दोनों को मैं लेके चलने वाला हूँ।
अभी दोस्तों है साढ़े आठ क्रेडिट, साढ़े आठ क्रेडिट्स के साथ आप लोग जिसे चाहो उसे ले लो। बॉलिंग सेक्शन में जॉर्डन खेलेंगे जॉर्डन ले लो, राइली मेरेडिथ खेलेंगे तो राइली मेरेडिथ को मैं अपने टीम में रख सकता हूँ। ऑलराउंडर सेक्शन में शिवम दुबे है, इनको ले सकते हो। बैटिंग सेक्शन में सर पर शाहरुख खान है, शाहरुख खान ले सकते हो, या फिर विकेट कीपर सेक्शन में तो कोई है नहीं क्योंकि नाइन क्रेडिट्स वाले ही प्लेयर है, तो आधा क्रेडिट कम पड़ रहा है। अगर आधा क्रेडिट होता तो संजू सैमसन या फिर निकोलस पूरन को हम लोग ले सकते थे। अभी के लिए क्या कर रहा हूँ मैं, अभी के लिए जा रहा हूँ मैं यहाँ पे राइली मेरेडिथ के साथ। थोड़े खेलने के चांसेस कम है तो अभी के लिए नहीं लेते, दे लो प्लेइंग इलेवन में अगर आ जाएंगे तो हम लोग ले लेंगे। अभी के लिए शिवम दुबे को ले रहा हूँ जो बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों देगा। चेंजेस हो सकता है, देखो इस प्लेयर के जगह पर आपको चेंजेस देखने को मिल सकते हैं according to playing eleven. Plus Sanju Samson को लेने की मेरी कोशिश रहेगी, बट यार कोई ना कोई एक प्लेयर तो ड्रॉप करना ही पड़ेगा क्रेडिट्स मैनेज करने के लिए। इसी इसी वजह से ये मैच ड्रीम इलेवन पे रिस्की होने वाला है। तो I will suggest कि आप लोग गेमजी पे खेलोगे क्योंकि वहाँ पे क्रेडिट्स के इश्यूज नहीं आने वाले, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टनसी की। तो देख सकते हो मैक्सिमम पब्लिक गई है के एल राहुल के साथ, थर्टी सेवन परसेंट लोगों ने कैप्टन किया है। देखो अगर आपने फर्स्ट मैच देखा विराट कोहली और रोहित शर्मा वाला मैच, ना विराट कोहली का इतना ज़्यादा सिलेक्शन था कैप्टनसी के लिए, ना रोहित शर्मा का इतना ज़्यादा सिलेक्शन था कैप्टनसी के लिए। बट ना राहुल का पिछले दो साल से हमेशा जब भी इंडिया के लिए खेलते हो या फिर ipl में खेलते हैं, इनका सिलेक्शन कैप्टनसी का हमेशा थर्टी परसेंट से ज़्यादा ही होता है। मतलब रोहित शर्मा विराट कोहली से ज़्यादा ही होता है। सोचो कितना ज़बरदस्त इनका फ़ैन फॉलोइंग हो चुका है पिछले दो साल से और कितने कंसिस्टेंटली ये बंदा खेल रहा है। थर्टी सेवन परसेंट पब्लिक ने कैप्टन किया पिछले दोनों मैचेस में। किसी भी मैच में ऐसा नहीं हुआ कि किसी एक प्लेयर को लोगों ने इतना ज़्यादा कैप्टन करके रखा होगा। सेम टीम में जॉस बटलर भी है, इनका परफॉर्मेंस भी बहुत ज़बरदस्त रहता है। इनका सिलेक्शन देखो कैप्टनसी का कितना कम है, गेल का देखो कितना कम है, उसके बाद बेन स्टोक्स का देखो कितना कम है। बेन स्टोक्स तो ऑलराउंडर है, स्टिल इनका selection eighteen percent as a captain, but Rahul का सिलेक्शन देखो थर्टी सेवन परसेंट है। तो यही एक बात है राहुल में जो हमेशा अच्छा करती हो आपको दिखेगी। तो अभी मैं कैप्टनसी दे रहा हूँ बेन स्टोक्स को, मैं थोड़ा उल्टा जा रहा हूँ क्योंकि मुझे बेन स्टोक्स गेंदबाजी देने वाले हैं, एक विकेट भी लेते हैं ना तो 25 पॉइंट्स देके जाते हैं, प्लस बैटिंग तो इनकी बहुत अच्छी चल ही रही है। तो मैं बेन स्टोक्स को कैप्टनसी, वाइस कैप्टनसी में के एल राहुल को देने वाला हूँ। हो सकता है मैं फाइनल टीम में मैं रिवर्स कर लूँ, यही हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन यही दोनों में से कोई ना कोई होगा, बस मैं रिवर्स कर सकता हूँ, ठीक है। बटलर का भी मैं सोच रहा था वैसे, बट देखते हैं अगर सेकंड इनिंग में बैटिंग आएगी तो शायद मैं बटलर को भी कर सकता हूँ कैप्टन या फिर वाइस कैप्टन, बट अभी के लिए यही इन दोनों को ही कैप्टन वाइस कैप्टन बना के चलते हैं और कुछ इस तरीके से मेरी बन जाएगी स्मॉल लीग की टीम। दोस्तों अभी जीएल पिक्स कितने बढ़िया है, तो मैंने ऑलरेडी आपको डिफरेंशियल प्लेयर्स तो बता ही दिए जब हम लोगों ने टीम बनाई। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए Buttler, Chris Gayle, Mayank Agarwal definitely try करना है, संजू सैमसन डेफिनेटली ट्राई करना है ग्रैंड लीग में। इधर से बॉलिंग सेक्शन में झाई रिचर्डसन इनको ट्राई करोगे, क्रिस मॉरिस इनको ट्राई करोगे और राइली मेरेडिथ, इन तीन इन तीन बॉलर्स को ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करोगे। एंड्रू टाई भी एक अच्छे ट्राइबल है, इनको भी ट्राई कर सकते हो। तो बॉलिंग सेक्शन में ये चार बॉलर्स जिनको ट्राई करोगे।
बैटिंग सेक्शन में Buttler, Chris Gayle, Mayank Agarwal, Sanju Samson, Lokesh Rahul और बेन स्टोक्स। तो ये छः और ये चार, ये दस प्लेयर्स हैं जिनको आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेट कर सकते हो ग्रैंड लीग में। आपकी ग्रैंड लीग इस मैच में अच्छी जा सकती है। डिफरेंशियल प्लेयर्स पे फोकस करना, उनको जरूर रोटेट करने की कोशिश करना। बहुत अच्छे डिफरेंशियल प्लेयर्स इस मैच में अवेलेबल है। वैसे भी ग्रैंड लीग का वीडियो तो आ ही जाएगा, तो उसमें सारी बातें मैं आप दोस्तों अब मैं आपको पूछने वाला हूँ गिव अवे का क्वेश्चन, ठीक है। गिव अवे का क्वेश्चन क्या है इस मैच के लिए कि कौन सा प्लेयर सबसे ज़्यादा रन बनाएगा। फिर वो कोई भी हो सकता है, बैट्समैन हो सकता है, ऑलराउंडर हो सकता है, विकेट कीपर हो सकता है, बॉलर हो सकता है, कोई भी हो सकता है। कौन सा प्लेयर सबसे ज़्यादा रन इस मैच में बनाएगा दोनों टीम की ओर से, ठीक है। तो आपको लिखना कैसे है, सबसे पहले हैशटैग fantasy 11 circle, उसके बाद आपको हैशटैग लिखना है RR vs pbks, ठीक है। उसके बाद जो भी बैट्समैन आपको लग रहा है कि सबसे ज़्यादा रन बनाने वाला है उसका नाम और इज इक्वल टू कितने रन बनाएगा ये भी आपको प्रेडिक्ट करना होगा, ये भी आपको लिखना होगा। सेम फॉर्मेट में आपको कमेंट सेक्शन में आंसर करना है, प्लस आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, प्लस अपने एक दोस्त के साथ, मिनिमम एक दोस्त के साथ शेयर करना है, तब जाके ही आप लोगों को गिव अवे मिल पाएगा। तो जो भी करेक्ट आंसर देगा उसके अकाउंट में टू हंड्रेड रुपीज़ में ट्रांसफ़र कर दूंगा कैश, ठीक है। तो जल्दी से आप लोग कमेंट सेक्शन में आंसर दे सकते हो। All the best. One more thing guys, edited comment बिल्कुल नहीं चलेगी, आपको कमेंट को एडिट नहीं करना, याद रखना कमेंट को एडिट नहीं करना है। तो दोस्तों ये गेमजी की टीम है, यहाँ पे कोई भी क्रेडिट का इशू है नहीं, इसी वजह से मैं संजू सैमसन को भी टीम में ले पाया हूँ। अभी भी 1.5 क्रेडिट्स बचे हुए, इतने ज़्यादा यहाँ पे आपको क्रेडिट्स मिलने वाले हैं, तो आप लोग आराम से टीम बना सकते हो, कोई भी परेशानी आपको नहीं होगी। तो आई विल सजेस्ट गेमजी पे ही खेलो पूरे ipl में, ज़्यादा प्रॉफिट आपको गेमजी पे ही होने वाला है। प्लस यहाँ पे कॉन्टेस्ट का कमीशन कम है, तो कम एंट्री फी में आप लोग ज़्यादा विन कर सकते हो, प्लस कंपटीशन कम है, ठीक है। तो आप लोग गेमजी पे ही खेलो। गेमजी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी या फिर आपको हमारे Telegram Channel पे मिल जाएगी। और, और एक बात बता दूं दोस्तों, गेमजी के ब्रांड एम्बेसडर है के एल राहुल, जो इस टीम में इस मैच में खेलने वाले हैं, तो जिसे आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो। तो बहुत ट्रस्टेड और सेफ एप्लीकेशन है। मिनिमम विड्रॉल ट्वेंटी फाइव रुपीज़ है, मतलब कम से कम आप लोग पच्चीस रुपये विड्रॉ कर सकते हो और आपका विड्रॉवल दो घंटे के अंदर आ जाता है। मैक्सिमम दो घंटे लगते हैं, आधे घंटे में एक घंटे में भी आ जाता है, बट मैक्स दो घंटे लगते हैं अगर कुछ टेक्निकल इशू हो, वरना बहुत बढ़िया एप्लीकेशन है। तो आई विल सजेस्ट, मैं तो मेरा पूरा इन्वेस्टमेंट इस एप्लीकेशन पे ही होता है, बाकी आपकी मर्जी बनेगी, ठीक है। फाइनल अपडेट्स के लिए Telegram Channel से जुड़ना, क्योंकि फाइनल अपडेट्स बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। दोनों की टीम्स की प्लेइंग इलेवन ऊपर नीचे होने वाली है, उस हिसाब से हमारी टीम भी ऊपर नीचे होगी। तो हमारे फाइनल टीम्स के लिए आपको हमारे टेलीग्राम से जुड़ना है। Telegram Channel की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी। दोस्तों ये my 11 circle की टीम है, यहाँ पे कुछ चेंजेस मैंने किए हैं। यहाँ पे भी क्रेडिट्स के कुछ इश्यूज नहीं थे तो आराम से टीम बन गई। मैंने यहाँ पे क्या किया, निकोलस पूरन को भी टीम में ऐड कर लिया है। मैंने यहाँ पे रियान पराग को ड्रॉप कर दिया, उसके जगह पे राहुल तेवतिया ले लिया, एंड्रू टाई को ड्रॉप करके मैंने निकोलस पूरन को ले लिया। तो मुझे ये थोड़ी सी सॉलिड टीम लग रही है। टाई को भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे राहुल तेवतिया को मैं चेंज कर सकता हूँ मेरे फाइनल टीम में।
क्योंकि इनको बैटिंग मिलने के मुझे थोड़े से चांसेस कम लग रहे हैं। हो सकता है कि टीम इनको प्रमोट कर दे, पिछले साल ये थोड़ा नीचे बैटिंग कर रहे थे, हो सकता है कि इस साल राहुल तेवतिया को थोड़ा ऊपर बैटिंग को भेजे। तो उस सिचुएशन में मैं अभी के लिए लेके चला हूँ, प्लेइंग इलेवन देख के, बैटिंग ऑर्डर देख के हम लोग इनको ड्रॉप करने का डिसीजन ले सकते हैं, क्योंकि बॉलिंग से ज़्यादा उम्मीद नहीं है वानखेड़े के स्टेडियम में इनसे। बैटिंग से उम्मीद कर सकते हो, बहुत अच्छी बैटिंग कर सकते हैं, बट बैटिंग मिलने पे बैटिंग अच्छा करेंगे ना, तो बस वही दिक्कत है। देखते हैं राहुल तेवतिया को फाइनल टीम में लेना है या नहीं लेना है। कैप्टन वाइस कैप्टनसी वही रहेगी। बेन स्टोक्स को मैं अभी मेरी कैप्टनसी दे रहा हूँ, वाइस कैप्टनसी राहुल को देने वाला हूँ। याद रखना पब्लिक रिवर्स करके आने वाली है, मैक्सिमम पब्लिक राहुल को कैप्टनसी दे के आएगी, बेन स्टोक्स को वाइस कैप्टनसी दे के आएगी। अगर बेन स्टोक्स फ्लॉप हो जाते हैं तो आपकी टीम फ्लॉप हो जाएगी, अगर बेन स्टोक्स हिट हो जाते हैं, राहुल फ्लॉप हो जाएंगे तो आपकी टीम हिट हो जाएगी। तो ये पूरा टॉसअप रहने वाला है, जो ज़्यादा रन बनाएगा उसके कैप्टन वाइस कैप्टन अच्छा कर जाएंगे। इनके अलावा क्या ट्राई करना है मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, तो I hope आप लोगों ने पूरा वीडियो देखा होगा। फाइनल अपडेट्स के लिए हमारे टेलीग्राम से जुड़ जाना, और हाँ उससे पहले गिव अवे के क्वेश्चन का आंसर जरूर देना कमेंट सेक्शन में, ठीक है। फाइनल अपडेट्स के लिए हमारे टेलीग्राम से जुड़ना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि प्लेइंग इलेवन दोनों टीम्स की चेंज होगी, तो final batting order, final playing eleven, final team आपको Telegram Channel पे मिलेगी। फाइनल पिच रिपोर्ट भी आपको Telegram Channel पे ही मिलेगा। Telegram Channel की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी, या फिर आप लोग टेलीग्राम पे जाके सर्च कर सकते हो at the rate my eleven circle winning eleven, ये अगर आप लोग सर्च करोगे तो आपको चैनल मिल जाएगा। तेरह हज़ार के आसपास सब्सक्राइबर्स होंगे, ज्वाइन हो जाना, फाइनल अपडेट्स वहीं पे मिलेंगे। यूट्यूब चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, किस बात की देरी है, इतने बढ़िया रिजल्ट्स हमें मिल रहे हैं। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, बेल को, बेल आइकन को भी दबा के रखो, क्योंकि जब भी नेक्स्ट वीडियो आएगा आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। प्लस ये मैच ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छा है, तो ग्रैंड लीग की वीडियो भी आने वाली है, तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के रखना। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया होगा दोस्तों तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना।